नमस्कार दोस्तों, आज हम अपने वीडियो के माध्यम से बताने जा रहे हैं किडनी की गंभीर बीमारी का संकेत है ये मुख्य लक्षण, जाने क्यों खतरनाक है किडनी रोग। किडनी हमारे शरीर का महत्वपूर्ण अंग है, क्योंकि शरीर में मौजूद गंदगी को बाहर निकालने का काम किडनी ही करती है। अगर ये गंदगी टॉक्सिन्स हमारे शरीर से बाहर ना निकले तो व्यक्ति की मौत हो सकती है। लेकिन आजकल के गलत खान पान और जीवन शैली के कारण लोगों की किडनियाँ खराब हो रही है। किडनी आपके शरीर में ब्लड प्रेशर, सोडियम और पोटेशियम की मात्रा को कंट्रोल करती है और खून का पीएच लेवल भी मेंटेन रखती है। क्योंकि किडनी के खराब होने का पता आमतौर पर तब चलता है जब किडनी 60 से 70 प्रतिशत तक खराब हो चुकी होती है, इसलिए ये एक खतरनाक समस्या है। आइए आपको बताते हैं कि किडनी की गंभीर समस्या के क्या लक्षण है और कब होती है खतरे की शुरुआत। किडनी की गंभीर समस्या के ये लक्षण: सामान्य से कम पेशाब आना, पैरों, चेहरे और आंखों के चारों तरफ सूजन होना, ज्यादातर सुबह के समय, ज्यादा थका हुआ महसूस करना या अधिक नींद आना, भूख कम लगना, मितली व उल्टी आना, कमजोरी लगना, थकान होना एवं शरीर में रक्त की कमी, कम उम्र में हाई ब्लड प्रेशर होना या ब्लड प्रेशर का घटते बढ़ते रहना, ऊतकों में तरल पदार्थ रुकने से सूजन आना, भूख न लगना, वजन कम होना और सोने में परेशानी होना, सिर दर्द या किसी चीज के बारे में सोचने में परेशानी होना, कमर में पसलियों के नीचे के हिस्से में दर्द होना। क्यों होती है किडनी की बीमारी? गुर्दे की समस्या के लिए खास तौर पर दूषित खान-पान और वातावरण जिम्मेदार माना जाता है। कई बार गुर्दों में परेशानी का कारण एंटीबायोटिक दवाओं का ज्यादा सेवन भी होता है। मधुमेह रोगियों को किडनी की शिकायत आम लोगों की तुलना में ज्यादा होती है। बढ़ता औद्योगिकरण और शहरीकरण भी किडनी रोग का मुख्य कारण बन रहा है। किडनी रोगों से बचाव के उपाय: नमक की मात्रा कम करना। किडनी की समस्या से ग्रस्त लोगों को अपने आहार में नमक व प्रोटीन की मात्रा कम रखनी चाहिए, जिससे किडनी पर कम दबाव पड़ता है। नियमित एक्सरसाइज करें। प्रतिदिन नियमित रूप से एक्सरसाइज और शारीरिक गतिविधियों को करने से रक्तचाप व रक्त में शुगर की मात्रा को नियंत्रित रखा जा सकता है, जिससे डायबिटीज और उससे होने वाले क्रॉनिक किडनी की बीमारी के खतरे को कम किया जा सकता है। पानी का अधिक सेवन। कम मात्रा में पानी पीने से किडनी को नुकसान होता है। पानी की कमी के कारण किडनी और मूत्र नली में संक्रमण का खतरा बढ़ जाता है, जिससे पोषक तत्वों के कण मूत्र नली में पहुंचकर मूत्र की निकासी को बाधित करने लगते हैं। इसलिए किडनी के रोगों से बचने के लिए थोड़ी-थोड़ी देर में पानी पीते रहना चाहिए। वजन को नियंत्रित रखें। अधिक वजन से भी किडनी को नुकसान होता है, इसलिए संतुलित आहार व नियमित व्यायाम से अपने वजन को नियंत्रित रखें। ऐसा करने से आपको डायबिटीज, हृदय रोग एवं अन्य बीमारियों की रोकथाम में मदद मिलेगी, जो क्रॉनिक kidney failure उत्पन्न कर सकती है। दर्द निवारक दवाओं का सेवन। दर्द निवारक दवाओं के बहुत ज़्यादा सेवन से बचना चाहिए। इसके अलावा डॉक्टर की सलाह के बिना दवाओं का सेवन आपकी किडनी के लिए खतरनाक साबित हो सकता है।
प्यारे दोस्तों, अगर वीडियो आपको पसंद आया हो तो आप लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। नमस्कार दोस्तों, जय हिंद।